नमस्कार, lead India के इस वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज मेरे साथ में यशिका है, मेरी कलीग, जो सवाल पूछेंगी अकाउंट फ्रीज को लेकर के। आजकल बहुत सारे लोग हैं जो अकाउंट फ्रीज होने वाली समस्या से बहुत परेशान हैं। कभी भी पुलिस अथॉरिटीज bank account को फ्रीज करवा देती है और आपको काफी कठिनाई का सामना करना पड़ता है। तो कैसे अनफ्रीज्ड होगा आपका bank account और कैसे फिर से आप अपने अकाउंट को पहले की तरह यूज कर पाएंगे, आइए सब कुछ इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। यशिका जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है इस वीडियो में।
Thank you so much sir.
जी।
जैसे कि आपने बोला कि बहुत ज़्यादा परेशानी होती है लोगों को कि जब उनका अकाउंट फ्रीज़ हो जाता है, तो समझ नहीं आता उस सिचुएशन में क्या किया जाए।
हाँ। हाँ। जी। हाँ।
तो सबसे पहले मैं आ मेरा जो सवाल आपसे ये रहेगा कि असल में बैंक का जो ये अकाउंट फ्रीज़ होता है, वो क्यों होता है?
हम्म। ये एक बहुत बड़ी समस्या है और इस समस्या से बहुत सारे लोग परेशान हैं।
हाँ जी। बिल्कुल।
देखिए क्या होता है कि bank account freeze होने के पीछे अगर कोई कंप्लेंट हो गया cybercrime के पास में, अगर कोई कंप्लेंट हो गया आपके अकाउंट को लेकर के कि आपके अकाउंट में कोई पेमेंट जो गया हुआ है वो पेमेंट प्रॉपर नहीं गया हुआ है, और ये कंप्लेंट अगर cybercrime के पास में हो गया है तो cybercrime आपके अकाउंट को फ्रीज करवा सकती है।
हम्म। ओके। हम्म। ठीक है। हाँ जी। ओके। हम्म। ओके।
और जब एक बार फ्रीज हो गया आपका अकाउंट तो उसमें भी कई तरह के फ्रीज होते हैं जो मैं आपको आगे बताऊंगा।
हम्म। ठीक है। हाँ जी।
एक बार फ्रीज हो गया तो आपको बहुत कठिनाई होता है।
ठीक है, तो जैसे कि आपने बोला कि cybercrime के पास अगर कंप्लेंट आ गई, तो सिर्फ cybercrime को ही क्यों राइट है इसका?
हम्म। देखो, नहीं, cybercrime को ही राइट नहीं है, कोई भी पुलिस अथॉरिटीज इस काम को कर सकती हैं।
ठीक है। ओके।
नॉर्मली क्या होता है कि मान लीजिए कि किसी भी इन्वेस्टिगेशन में कोई कंप्लेंट हुआ पुलिस के पास में और उस कंप्लेंट में कोई bank account इन्वॉल्व्ड है, जैसे मान लीजिए कि मैं कंप्लेनेंट हूं और मैं ये बोलता हूं कि ये पर्टिकुलर bank account है, इस bank account में मेरा ये ट्रांजैक्शन गया हुआ है जो कि फर्जी तरीके से गया हुआ है।
हाँ जी। जी। ओके। हाँ जी। हम्म। ठीक है। ओके।
बस इसके आधार पे जो पुलिस है वो बैंक को कांटेक्ट करती है और आपके अकाउंट को फ्रीज करवा देती है।
हम्म। हम्म। ओके।
यहाँ पे एक चीज समझना जरूरी है, जो फ्रीज होता है वो तीन तरीके का फ्रीज होता है कि अगर पुलिस अथॉरिटीज चाहें तो क्रेडिट फ्रीज करवा सकती हैं, डेबिट फ्रीज करवा सकती हैं या ट्रांजैक्शन फ्रीज करवा सकती हैं।
हाँ जी। ठीक है। हम्म। ओके। ठीक है। ओके।
डेबिट का मतलब ये हो गया कि आपके अकाउंट से कुछ भी पैसा निकलेगा नहीं।
हम्म। बिल्कुल।
क्रेडिट का मतलब हो गया कि आपके अकाउंट में कुछ भी आएगा नहीं।
कोई आएगा नहीं।
और ट्रांजैक्शन फ्रीज का मतलब ये हो गया कि जो पर्टिकुलर ट्रांजैक्शन आपके अकाउंट में आया हुआ है, जैसे दस हजार पंद्रह हजार का आया हुआ है, उसको फ्रीज कर दिया गया, वो अमाउंट आप नहीं निकाल पाओगे, उतना हमेशा आपके अकाउंट में रहेगा।
ओके। हम्म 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 हम्म। ओके। ठीक है।
आइडियली यही होना चाहिए कि ट्रांजैक्शन फ्रीज होना चाहिए, लेकिन पुलिस अथॉरिटीज देखती हैं नॉर्मली प्रेशर बनाने के लिए कि ट्रांजैक्शन फ्रीज में तो अक्यूज को पता नहीं चलेगा।
हम्म। ठीक है। हम्म। बिल्कुल। हम्म।
आपके अकाउंट में मान लीजिए लाख रुपया है और उसमें से दो हजार रुपये अगर फ्रीज लग भी गया तो आपको क्या पता चलेगा?
हाँ जी। हाँ।
जब आप अंठानवे हजार निकाल लेंगे तब दो हजार जब निकालने जाएंगे तो मालूम चलेगा कि ये दो हजार नहीं निकल पा रहे तो क्यों नहीं निकल पा रहे।
बिल्कुल। तब तब नहीं पता लग पाएगा। हाँ।
तो अथॉरिटीज, जो पुलिस अथॉरिटीज या cybercrime, वो लोग क्या करते हैं कि पूरे अकाउंट पे ही फ्रीज लगवा देते हैं, डेबिट फ्रीज।
हम्म।
और उससे ये होता है कि जैसे ही अब उस अकाउंट में पैसे नहीं जा पा रहे हैं तो तुरंत वो, या नहीं निकल पा रहे हैं तो तुरंत भागते हुए वो बैंक आते हैं और पुलिस के साथ कांटेक्ट होता है या व्हाटएवर।
ओके। हम्म। हम्म। ओके।
तो कई इनोसेंट लोग भी अकाउंट फ्रीज जैसी समस्या को से जूझ रहे हैं, फेस कर रहे हैं और उन्हें बहुत दिक्कतें होती हैं।
हम्म। फेस करते हैं। बिल्कुल।
जी।
तो इसमें हम ये कह सकते हैं कि जो cybercrime है, अब ये अकाउंट फ्रीज करने के लिए इनके पास डिटेल्स होती क्या है?
हम्म।
तो क्या सिर्फ पैन नंबर से भी ये अकाउंट फ्रीज कर सकते हैं या इनको कोई पर्टिकुलर डिटेल्स चाहिए होती है?
bank account नंबर होना चाहिए।
ओके।
अब bank account नंबर अगर होगा तो उससे ये पता लग जाता है कि ये किस बैंक का है।
हम्म।
फिर वहां पे अकाउंट नंबर प्रोवाइड करते हैं तो बैंक डिटेल्स निकाल सकती है।
ठीक है। ओके।
और कई बैंकों ने तो अपने अपने एक ग्रुप मतलब ब्रांचेस बना रखे हैं और उनमें जो है पुलिस वाले कांटेक्ट करते हैं और उनको अकाउंट बताते हैं और पुलिस के रिटर्न रिक्वेस्ट के बेसिस पे ये फ्रीज होता है।
हम्म। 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 तो क्या जब bank account freeze होता है हमारा, तो क्या बैंक हमें कोई नोटिस भेजती है या सूचित करती है पहले से?
हम्म। नहीं, बैंक आपको नहीं सूचित करती है। जब आप बैंक जाओगे और आप पूछोगे कि मेरा अकाउंट क्यों फ्रीज हुआ है, तो बैंक लायबल है आंसर करने के लिए।
हाँ जी। हम्म। हम्म।
बैंक बताएगी कि इस कंप्लेंट के बेसिस पे हमने अकाउंट को फ्रीज किया हुआ है और फिर आप उस डिटेल्स को लेकर के आप जो भी लीगल एक्शन आपको लेना है वो आप लीगल एक्शन ले सकते हो और अपने अकाउंट को unfreeze करवा सकते हो।
ठीक है। हम्म। ठीक है। कहा यह जाता है कि जो क्रिप्टो में या ट्रेडिंग्स में लेन देन करते हैं, असल में उनके ज़्यादातर bank account freeze होते हैं, लेकिन जैसे कि आपने कहा कि आम पर्सन जो बहुत इनोसेंट है, तो इनके अकाउंट इसमें कैसे इन्वॉल्व किया जाता है?
हम्म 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 हम्म। जैसे मान लो मैं आपको एक एग्जांपल दे रहा हूं, मुझे आपके पास में भेजने हैं दो लाख रुपए और मैंने क्या किया कि मैंने एक बार में दो लाख आपको नहीं भेजा, मैं पाँच पाँच हजार करके आपको भेज रहा हूं, तुरंत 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 पाँच पाँच हजार करके आपका अकाउंट फ्रीज हो जाएगा।
हाँ जी। जी। ओके। हाँ। ओके।
बैंक अपने आप फ्रीज कर देगी।
अच्छा।
उसको लगेगा कुछ स्पैमिंग हो रहा है, कुछ गलत चीज हो रहा है, तो ये तो बैंक ने फ्रीज किया।
ओके। ठीक है।
लेकिन मान लीजिए कि आप कोई बिजनेस करते हो, मान लो कि आपका कोई शॉप है या कुछ आप सर्विस प्रोवाइड करते हो, अब उसके लिए कहीं से आपको दो हजार आते हैं, कहीं से पांच हजार आते हैं, कहीं से चार हजार आते हैं, ऐसे अमाउंट आ रहे हैं।
हाँ जी। हाँ जी। हम्म। हम्म। बिल्कुल ठीक है।
अब आपके पास किसी ऐसे अकाउंट से पैसे आ गए जो अकाउंट ऑलरेडी उसमें कोई फ्रॉड हो रखा है, तो वो चेन देखते हैं कि पहले इस अकाउंट में पैसा गया, फिर इस अकाउंट से उस अकाउंट में गया, फिर अगले अकाउंट में गया, और उस चेन से जुड़े हुए जितने अकाउंट्स होते हैं उसको फ्रीज कर दिया जाता है पुलिस के रिक्वेस्ट के बेसिस पे।
हम्म। ओके। हाँ जी। ठीक है। हम्म। ठीक है। हम्म। ओके। ठीक है।
बट ये इसमें 95 परसेंट गलत अकाउंट फ्रीज होते हैं और इनोसेंट लोगों के फ्रीज हो जाते हैं और बड़े परेशान होते हैं।
हम्म। बिल्कुल। हाँ जी।
जैसे आप दिल्ली में बिजनेस कर रहे हो, अब आपको पैसा हैदराबाद से आ रहा है, बैंगलोर से आ रहा है, अलग अलग जगहों से पैसे आ रहे हैं।
बिल्कुल। हाँ जी। हम्म।
अब वहां पे हैदराबाद में किसी ने कंप्लेंट कर दिया, वहां की पुलिस ने बैंक को रिक्वेस्ट कर लिया और रिक्वेस्ट करके आपके अकाउंट को फ्रीज कर दिया गया।
बैंक को रिक्वेस्ट किया। बिल्कुल।
अब आपको हैदराबाद पुलिस से कम्युनिकेट करना है, बोलना है। अब वो जब तक बोलेंगे नहीं बैंक को, तब तक आपका अकाउंट unfreeze नहीं होगा।
हम्म। unfreeze नहीं होगा।
तो ये एक बड़ा मुश्किल प्रक्रिया हो जाता है और unfreeze कराना बहुत टफ होता है, बट परेशान होने की बात नहीं है।
हम्म। ठीक है।
lead India में इसका सॉल्यूशन है।
हम्म।
lead India के थ्रू अगर आप अकाउंट्स को unfreeze कराना चाहते हैं तो हमारी एक्सपर्टीज है, हम इसमें कराते हैं।
ओके।
बट इस पे आगे बात करें उससे पहले मैं क्विज पूछ लेता हूं।
बिल्कुल सर।
तो दोस्तों इस क्विज का सवाल यह है कि अगर आपका चेक बाउंस हो गया है या आपको कोई ऐसा चेक मिला है जो आप डिपॉजिट कराने के लिए गए उसके बाद से बाउंस हो गया, तो आप केस कौन से एक्ट में फाइल करेंगे? ऑप्शन ए क्रिमिनल प्रोसीजर के तहत फाइल करेंगे यानी बीएनएसएस, ऑप्शन बी सीपीसी के थ्रू फाइल करेंगे यानी सिविल प्रोसीजर कोड के through, option C negotiable instrument act के थ्रू फाइल करेंगे सेक्शन 138, या फिर नन ऑफ these यानी इनमें से किसी में भी नहीं। अगर आप सही जवाब देते हैं और अपने डिटेल्स हमारे ईमेल पर भेजते हैं तो आपको बहुत ही शानदार गिफ्ट हैम्पर दिसंबर फर्स्ट वीक में जो भी विनर्स अनाउंस होंगे उनको मिलेगा। हाँ।
तो अब जैसे कि अभी हम आपकी बात को कंटिन्यू करते हैं, आपने बताया कि अगर हैदराबाद से पुलिस जब तक यहाँ नहीं बोलेगी तब तक वो अकाउंट unfreeze नहीं होगा, तो इसमें कैसे बात की जा सकती है पुलिस से?
हम्म, हम्म, हाँ। अब इसको unfreeze कराने का जो तरीका होता है वो हमारे लॉयर्स के नेटवर्क्स होते हैं, वहाँ पे कांटेक्ट करते हैं, वहाँ के लोकल जो लॉयर हैं वो पुलिस स्टेशन विजिट करते हैं, विजिट करके वहाँ पे मैटर को पता लगाते हैं कि क्या मैटर है, क्यों फ्रीज हुआ है।
हाँ जी। ठीक है। हम्म। हम्म। ठीक है। हम्म।
ज़रूरत पड़ने पे नोटिस दिया जाता है पुलिस को और पुलिस पे दबाव बनाया जाता है, उसके बाद से इसको unfreeze कराया जाता है।
ठीक है। ओके।
वो डिपेंड करता है। देखो सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या होती है, एक आम व्यक्ति जिसका अकाउंट फ्रीज हो गया है या बिजनेस ही करते हैं और हैदराबाद में मान लीजिए फ्रीज हुआ या बैंगलोर में फ्रीज हुआ, मुंबई में फ्रीज हो गया, बिजनेस पटना में कर रहे हैं या दिल्ली में कर रहे हैं, तो अब उनके लिए वहां जाना तो एक डरने वाली बात हो गई।
हम्म, बिल्कुल। हम्म। हाँ जी। हम्म। हम्म। सबसे बड़ा टास्क हो गया, बिल्कुल।
पहली बात कि पुलिस से जाके इंटरेक्ट करेंगे कहीं गिरफ्तार ना कर ले।
हाँ जी।
तो लॉयर्स के नेटवर्क होने की वजह से अगर लॉयर्स पता लगाएं कि क्यों हुआ ये, तो उसमें इजीली मालूम चल जाएगा रीजन और उसमें बताया जा सकता है कि हमारी कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं है।
हम्म। ठीक है। ओके।
रिटर्न उनको रिप्लाई किया जा सकता है, जो भी जिस वजह से भी उन्होंने किया है, और उसको unfreeze कराया जा सकता है।
हम्म।
नहीं सुनेंगे तो कोर्ट में जाया जा सकता है, बहुत कुछ किया जा सकता है और अपने अकाउंट को unfreeze कराया जा सकता है।
ठीक है। ठीक है।
और साथ में मैं यह भी बता देता हूं कि अगर कोई दर्शक ऐसे हैं जिनका अकाउंट फ्रीज हो चुका है और वो हमसे किसी भी तरह का हेल्प लेना चाहते हैं तो हमारे helpline number double eight double zero triple four triple five पर कॉल कर सकते हैं।
हम्म। Double eight double zero. बिल्कुल।
सुबह नौ बजे से लेकर शाम को आठ बजे तक सेवन डेज कॉल कर सकते हैं। कोशिश करेंगे कि आपको पूरी सहायता मिले।
ठीक है।
जी
तो मेरा बस क्वेश्चन लास्ट ये रहेगा कि क्या जो हमारा bank account freeze हो जाता है, इसकी स्टेटमेंट अगर हमें चाहिए हो या कोई डिटेल चाहिए हो तो क्या वो मिल सकती है?
हाँ, बिल्कुल मिल सकता है। वो डिपेंड करता है कि आपको क्या फ्रीज किया गया है।
ठीक है।
स्टेटमेंट तो फिर भी मिल सकता है आपको, बट केवल ट्रांजैक्शंस नहीं होते।
ठीक है।
वो डिपेंड करता है, जैसा मैंने शुरू में ही बताया कि डेबिट क्रेडिट या ट्रांजैक्शन क्या फ्रीज किया गया उसके हिसाब से डिसाइड होता है।
हाँ जी। ट्रांजैक्शन। ठीक है। Thank you so much sir इस टॉपिक को क्लियर करने के लिए।
जी, thank you so much, thank you so much, thank you so much.
Thank you sir.